इस वीडियो में हम MongoDB Atlas देखेंगे। MongoDB Atlas एक cloud सर्विस है जिस पे आपको MongoDB मिल जाता है। cloud सर्विस हमको क्यों चाहिए? जब आप लोकल होस्ट पे डेटाबेस यूज़ करते हो तो वो आपके लोकल डेवलपमेंट के लिए अच्छा है, लेकिन अगर आपको साइट कहीं लाइव करनी है, कहीं डिप्लॉय करनी है, तो आपको एक होस्टेड डेटाबेस चाहिए होगा। एक तरीका तो यह है कि अगर आप लिनक्स एक्सपर्ट हैं तो आप अपनी लिनक्स होस्टिंग पे ही वहाँ पे एक MongoDB install कर सकते हो। कई लोग ये सब नहीं चाहते और उसको रिलायबल भी नहीं होता, क्योंकि कई बार MongoDB fail भी हो सकता है, तो आपको सर्वर मेंटेनेंस करना पड़ेगा। तो उसकी जगह mongodb atlas आप यूज़ कर सकते हो। पहले इस सर्विस का नाम mLab था, पर अब ये Mongo Atlas के नाम से। मैं साइन अप करता हूँ और पहली बार में ये आपसे कुछ पॉलिसी टर्म सर्विस एक्सेप्ट करवाएगा। इसके बाद आपको ऐसा पैनल दिखेगा। अभी कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है तो आपको फर्स्ट टाइम में कोई ऑर्गेनाइजेशन बनानी पड़ेगी। तो मैं यहाँ Coder Dost नाम से ऑर्गेनाइजेशन बनाता हूँ। MongoDB Atlas जो मेरा डिफ़ॉल्ट सेलेक्टेड है वही मैं यूज़ करूँगा। नेक्स्ट कर देता हूँ। मेंबर्स अभी चाहें तो आप ना ऐड करें, आप खुद ही एक मेंबर होंगे इस ऑर्गेनाइजेशन के। अब नेक्स्ट आपको एक प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो प्रोजेक्ट के अंदर ही आप डेटाबेस बना सकते हो। तो एक प्रोजेक्ट बनाते हैं जो हमारा डेमो है उसके लिए। तो Mongo Atlas demo नाम से मैं एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर देता हूँ। परमिशंस वगैरह ये सब दे सकते हैं। अभी के लिए मैं डिफ़ॉल्ट ऑप्शन चूज़ करता हूँ, प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। प्रोजेक्ट के अंदर क्लस्टर्स होते हैं। क्लस्टर्स क्या है वो थोड़ा एक एडवांस कॉन्सेप्ट है, तो अभी उसको छोड़ते हैं। क्लस्टर्स के अंदर बेसिकली आपका डेटाबेस होता है। तो एक क्लस्टर आपको बनाना पड़ेगा। तो फ्री वाला यूज़ कीजिए डेमो के लिए। तो यहाँ शेयर्ड क्लस्टर ऑप्शन है, काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, इन सब को आप चेंज मत कीजिए क्योंकि ये आपको फ्री ऑप्शन दे रहा है। चेंज करेंगे तो हो सकता है वो पेड में कन्वर्ट हो जाए। तो क्रिएट करता हूँ मैं। यहाँ कुछ सिक्योरिटी वेरिफिकेशन आ रहा है, तो थोड़ा वेरिफिकेशन के बाद ये अब स्टार्ट हो गया है। तो अब ये कह रहा है एक से तीन मिनट लग सकते हैं इस क्लस्टर को इनिशियलाइज होने में। तो cloud में आपका एक क्लस्टर बन रहा है। क्लस्टर बेसिकली क्या होता है कि बहुत सारे छोटे छोटे आपके डेटाबेस डिवाइड होते हैं कुछ डिफरेंट। और ये क्यों डिवाइड होते हैं? ताकि कभी कोई फेल हो जाए एक वर्जन तो दूसरे सर्वर से आप डेटा उठा सको। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है कि आप काफ़ी चीज़ों पर रेप्लिकेट कर पाते हो अपने डेटाबेस सर्वर को। तो ये थोड़ा टाइम ले सकता है डिपेंडिंग ऑन कि क्या सिचुएशन है, उनके सर्वर पे कितना लोड है। तो एक बार ये इनिशियलाइज हो जाता है, उसके बाद में आप इस क्लस्टर पे कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ आप कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ ऑप्शंस पूछेगा। तो जैसे add a connection I P address. तो जनरली डेटाबेस को सिक्योर रखने के लिए ऐसा होता है कि वो केवल आपके एप्लीकेशन के I P address से चलता है, ताकि कोई हैक ना कर सके आपको।
बट अभी हम टेस्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे मैं कुछ अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर कर देता हूँ, तो ये ज़ीरो ज़ीरो I P दे देगा। कुछ भी ऑप्शनल डिस्क्रिप्शन में पुट करता हूँ तो I P address हो गया। एक डेटाबेस यूज़र आपको बनाना पड़ेगा। अभी तक हमने अपने जितने वीडियो देखे हैं उसमें मैं यूज़र नेम पासवर्ड सेट नहीं करता था, पर एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। लोकल डेटाबेस लोकल होस्ट पे तो चलता है, आपका लैपटॉप है तो आप सीधे कनेक्ट हो जाते हैं, बट जनरली एप्लीकेशन में एक यूज़र नेम पासवर्ड होता ही है आपके डेटाबेस को एक्सेस करने के लिए। तो मैं कुछ यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पे सेट कर देता हूँ। इसको हम यूज़ करेंगे कनेक्ट करने के लिए। तो पासवर्ड देते वक्त ध्यान रखें कि पासवर्ड आपको यूज़ आएगा बाद में, तो आपको नोट भी कर सकते हैं या फिर एटलीस्ट इसको याद रखें, क्योंकि इसके बिना आप डेटाबेस से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन हैं कि आपको मोंगो शेल से कनेक्ट करना है जो आपके टर्मिनल कमांड प्रॉम्प्ट होता है, या आपको एप्लीकेशन में यूज़ करना है, या इनका एक सॉफ्टवेयर होता है MongoDB compass, उसमें यूज़ करना है। तो अभी के लिए मैं बीच में जो कनेक्ट और एप्लीकेशन है वो ऑप्शन यूज़ करता हूँ, क्योंकि हमारी एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे ये कोड आपको दिखाई देगा। ये कोड थोड़ा सा लंबा है लेकिन इसका काम बिल्कुल वैसा ही है। ये एक यू आर एल है जो आपको रिमोट MongoDB पे कनेक्ट होने के काम आएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे तो यू आर एल में इसका पूरा कोड भी आप देख सकते हो। ये nodejs के लिए ही कोड लिखा हुआ है, बट अभी के लिए मैं केवल यू आर एल, क्योंकि कोड तो मेरे पास ऑलरेडी है। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और हमारे पास तो रोबो थ्री टी मैं यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे मोंगो एटलस डेमो नाम से है और यहाँ पे मैं ये पुट कर देता हूँ। अब ये from S R V button आप जैसे ही क्लिक करोगे उससे पहले यहाँ पासवर्ड मिसिंग है। आप देखो Coder Dost और पासवर्ड, ये पासवर्ड इन्होंने डमी डाला है, इसकी जगह आपको वो पासवर्ड डालना होगा जो अभी आपने सेट किया था। तो Coder Dost पासवर्ड था वो हमने यहाँ पुट कर दिया। उसके आगे यहाँ आप अपने डेटाबेस का नाम भी चेंज कर सकते हो, जैसे my first database तो इन्होंने लिख दिया, इसकी जगह जो भी डेटाबेस आपका नाम रखना चाहें वो रख सकते हैं। अभी मैं कुछ खास चेंज नहीं करूँगा, टेस्ट कर सकते हो उससे पहले। तो ये अभी बता रहा है कि एक्सेस है। अभी फ्रॉम एस आर वी आप देखो, अब इसको चेक करो टेस्ट अगेन, तो यहाँ पे फेल हो रहा है। तो फेल होने के कई रीज़न हो सकते हैं। सबसे कॉमन रीज़न है यहाँ कुछ आपने गड़बड़ की हो तो यहाँ पे जाके आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो मेरे केस में अभी पासवर्ड ही मैं गलत पुट कर रहा था। तो अब वापस से मैं यहाँ आता हूँ, फ्रॉम एस आर वी से ऊपर दोनों क्लस्टर है, इन क्लस्टर में से एक दो डिलीट भी कर दो तो फ़र्क नहीं पड़ता, पर जनरली तीन क्लस्टर ये प्रोवाइड करते हैं। ये सारी सेटिंग्स जो इन्होंने पुट की है ये डिफ़ॉल्ट आप रखें तो अच्छा है। मैं आपको फिर भी एक बार सेटिंग्स दिखा रहा हूँ। अब सही पासवर्ड डालने के बाद मैं कनेक्ट करता हूँ तो ये कनेक्ट हो गया है। तो इसको सेव कर देते हैं, इस पर क्लिक करते हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि एक रिमोट सर्वर है तो लोकल होस्ट जितना फास्ट नहीं होगा। तो इस क्लस्टर में अभी कुछ नहीं दिखाई देगा। ये तीन क्लस्टर हैं जो MongoDB के आपके कनेक्टेड हैं।
और यहाँ पे कोई डेटाबेस नहीं दिखाई दे रहा है, तो डेटाबेस अभी तक क्योंकि हमने क्रिएट ही नहीं किया है। तो क्लस्टर में जाते हैं, कलेक्शंस देखते हैं। यहाँ ये दिखा रहा है कि या तो आप सैम्पल डेटा सेट लोड कर सकते हैं, तो इस पर क्लिक करोगे तो ये बताएगा साढ़े तीन सौ एम बी का सैम्पल डेटा है, पर मैं इतना डेटा ऐड नहीं करना चाहता अपने डमी सर्वर पे। तो मैं एक खुद ही डेटाबेस बनाता हूँ, इसका नाम है डेमो, कलेक्शन का नेम है may be demo collection. Create कर देते हैं तो एक कलेक्शन क्रिएट हो जाएगा। तो डेमो डेटाबेस में डेमो कलेक्शन बन गया और इसमें हम एक डॉक बना देते हैं, उसका नेम मैं रखता हूँ डेमो डॉक। तो काफ़ी सिंपल सा एक स्ट्रक्चर है, डेटाबेस, उसके अंदर कलेक्शन और उसके अंदर डॉक्यूमेंट। इसी चीज़ को चेक करते हैं कि हम एक्सेस कर पा रहे हैं क्या अपने क्लाइंट से। तो रिफ्रेश करते हैं, यहाँ नीचे आप देखोगे तो डेमो नाम से एक डेटाबेस बन चुका है। तो पहले ये डेटाबेस नहीं दिखाई दे रहा था। तो डेमो पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ कलेक्शन, कलेक्शन में डेमो कलेक्शन भी दिख रहा है और उसके अंदर एक डॉक हम एक्सेप्ट करते हैं, तो इसमें नेम डेमो डॉक। तो सारा आपका कनेक्शन चेक हो गया, आप फ्रंट एंड से अपने लोकल से इसको कनेक्ट कर पा रहे हो। कनेक्शन में पूरा कोड भी आप कॉपी कर सकते हो अगर आपको MongoDB में इसको nodejs में आपको यूज़ करना है तो। पर मैं केवल ये यू आर आई वाला पार्ट ही कॉपी करता हूँ उसके लिए भी, क्योंकि मैंने कोड पहले से लिख रखा है। तो जैसे ये एक एप्लीकेशन है हमारे पास और इसमें हम टास्क डी बी नाम से एक डी बी यूज़ कर रहे थे लोकली, तो इसकी जगह मैं अब ये यू आर आई यूज़ करूँगा। तो यहाँ यू आर आई है, तो मेरे केस में यू आर एल था तो मैं चेंज कर देता हूँ। इसके अलावा इसमें पासवर्ड जैसे मिसिंग था तो यहाँ पे भी हमको मैनुअली पासवर्ड देना पड़ेगा। यहाँ मैं टास्क डी बी नाम रख देता हूँ क्योंकि मैं एक नया डेटाबेस बनाना चाह रहा हूँ जिसका नाम है टास्क डी बी। तो होगा नहीं तो वो पहली क्रिएट रिक्वेस्ट पे बन जाएगा। यहाँ पे मैं पासवर्ड पुट कर देता हूँ। पासवर्ड को यहाँ रखना सिक्योर प्रैक्टिस नहीं है, पर अभी के एग्जाम्पल के लिए हम ये यूज़ कर रहे हैं। तो बाकी सब ये स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है। यहाँ न्यू, आजकल जो लेटेस्ट चेंज है उसमें mongoose connect में new U R L parser true और यूनिफाइड टोपोलॉजी ट्रू करने को वो आपको वार्निंग देगा। तो ये थोड़ा सा एक चेंज मैं कर रहा हूँ। इसके अलावा इसकी कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आप वापस से सर्वर स्टार्ट करते हो तो MongoDB connected आ गया, तो हो सकता है ये सक्सेसफुल रहा है। ए पी आई से चेक कर लेते हैं, तो लोकल होस्ट पे ही वो ए पी आई है पर वो रिमोट सर्वर से अब कनेक्टेड है। तो गेट करके देखते हैं, तो यहाँ अभी तो ये एकदम ब्लैंक आ रहा है, तो कुछ गड़बड़ होगी। तो जैसे मैं कुछ ऐड करता हूँ टास्क वन फॉर atlas, क्योंकि अभी हमने जो डी बी कनेक्ट किया है ही नहीं। तो अब जैसे टास्क वन फॉर atlas ये कह रहा है ऐड हो गया है। देखते हैं यहाँ पे जाके, तो कलेक्शंस में देखोगे आप टास्क डी बी एक डेटाबेस बन गया, फिर उसके अंदर टास्क एक कलेक्शन, टास्क कलेक्शन के अंदर एक doc, task one for Atlas. यहाँ cloud में भी मैं एक बार चेंज करके देखता हूँ कि cloud में अगर चेंज हो जाता है तो वो हम क्लाइंट पे रिफ्लेक्ट कर पाते हैं या नहीं। cloud में एक चेंज करते हैं, MongoDB atlas लिख देता हूँ मैं इसकी जगह, और यहाँ अपडेट पे क्लिक करते हैं। तो ये cloud की cloud में आपने एडिट कर लिया। अब यहाँ रिफ्रेश करके देखोगे तो यहाँ भी वो डेटा अपडेट होके आना चाहिए। तो अब आपके पास अपडेटेड डेटा है। तो एक तरह से आप कनेक्ट हो गए हो cloud database से। ये काफ़ी स्मॉल स्टेप है, काफ़ी इजी टू इंटीग्रेट है। इसके बाद आप अपने सर्वर के कोड को कहीं पे भी ऑनलाइन डिप्लॉय कर सकते हो जहां से भी ये डेटाबेस एक्सेस हो पाए।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।